नमश्कार दोस्तों, पूरे देश में और खासकर नॉर्थ इंडिया में बहुत जादा हीट वेव चल रही है, बहुत तेज गर्मी है दोस्तों, कहीं कहीं 45 डिगरी सेलसियस, कहीं 42 डिगरी सेलसियस और ये जो है वो बढ़ता जाएगा जैसे जैसे मई आएगा, तो हमको क्य प्रिकॉशंस रखना चाहिए, क्या करना चाहिए, और उससे ज़्यादा इंपोर्टेंट, कौन-कौन सी होमेपेथिक मैडिसेन हमें अपने फस्टेट बॉक्स में, मतलब घर में, जो आप होमेपेथिक मैडिसेन का एक पिटारा बना के रखते हैं, एक बॉक्स बना के देखते हुए, अलग-अलग प्रॉब्लम्स को देखते हुए, रखनी चाहिए, ये मैं आज आपको चाहिए दूगा, वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है, और अगर इस गर्मी में आपको बहुत बचना है, अलग-अलग प्रॉब्लम से, तो ये वीडियो आप आख जरूर करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी जरूर से दबाए, फेक अकाउंट से मितलग उसमे इस नंबर पर कुछ भी मिल जाएगा, तो ऐसे अगर मैसेज, यूटूब के मैसेज सेक्षन में दिखें, या टेलिग्राम में, या इंस्टाग्राम में, या फेस्बुक में, कहीं पर भी आपको ऐसा कुछ दिखता है मेरे नाम से, तो वो फेक है, आप बिलकुल भी ऐसे या ऐसे फेक नंबर के संपर्क ना करें, और क्योंकि अगर आप संपर्क करेंगे, तो फ्रॉट का सिकार होंगे, सिंपल सी बात है, और मैं हर वीडियो में ये बोलता रहता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोग बिलकुल भी फ्रॉट का सिकार ना, सिर्फ आप य चलिए, टॉपिक, में टॉपिक के तरफ चलते हैं, आपके पास कौन-कौन सी होमेपेथिक मैडिसीन होनी चाहिए, फस्टेट बॉक्स में, जो आपको गर्मी से बचाएगी, और गर्मियों में अलग-अलग प्रॉब्लम्स कौन-कौन सी हो सकती है, तो सबसे पहले हम बात कर कहते हैं, लू की मतलब हीट-च्टो की. Αगर आपको लू लग जाती हैं, आपका सरीर में में बहुत西 की अभीहार जाता है, और छिए अचिसे, आपको बचने के लिए, आपको SIMPल madic का उप्योग करना है और उस होमेपेथिक मैडिसन का नाम है ग्लो नाइन दोस्तों ग्लो नाइन लू से बशने की सबसे इफेक्टिव होमपेथिक मैडिसन है इसे जरूर यूज करें ग्लो नाइन आप 30 CH पोटेंसी में यूज करें पिच्छर आपको देख रही है ग्लो आप घर से बाहर निकले कुछ भी काम करें आप अपने जेव में ग्लो नाइन ठैटी जरूर रखें आपको थोड़ा सा भी ऐसा लगता है कि यार मुझे अजीब सा लग रहा है बहुत वीगनेस से लग रही है हाथ पैर हलके से जलन कर रहे है या हाथ पैर में हलका दर्द ह इस तरह कि कोई भी सिम्टम आपको देखने को मिले या मुझ सूख रहा है तो आप पानी तो जरूर पिए और जूसेज भी जरूर पिए लेकिन ग्लो नाइन ठैटी भी दोबून पिले इससे आपको लू नहीं लगीगी यह बहुत ही एफेक्टिब मैडिसेन है जानी मानी सालों से लू से बशने के लिए लोग इसका इस्तमाल कर रहे हैं और मैं कम से कम तीन-चार बार इस पर वीडियो भी बना चुका हूं हर गर्मी मैं इस पर एक वीडियो नया लाता हूं और काफी सारे लोग इसका उपयोग करते हैं और लू से बशते हैं तो लू से बशना ह ग्लू 930 फर्स्टेट बॉक्स में रखें और फर्स्टेट बॉक्स के आपने जेव में रखें बस यह चीज जरूर ध्यान देखें कि ग्लू 930 आपके पास होना चाहिए अगर आपको लू से बचना है यह बच्छों को भी दे सकते हैं बड़े भी यूज़ कर सकते हैं से बच जाएंगे बहुत बढ़िया प्रिवेंटिफ होमपेथिक मेडिसेन है लू के लिए हीट स्ट्रोक के लिए और अगर आपको लू लग भी जाती है तो भी आप ग्लू 930 यूज़ करें थैटी सीच पोटेंसी में दो बून दिन में तीन चार बार आप पिएंगे तो लू जो है वो जल्दी ठीक हो जाएगे जो आपको गरम सा लग रहा है जो हलका सा फीवर है बहुत जादा हाथ पैर में दर्ध है और उल्टी दस्त भी अगर हो रही है तो आप बाकी मेडिसेन अलोपेधी ट्रीटमेंट भी कराएं लेकिन साथ में ग्लू 9 यूज़ चाहिए वो घर का खाना हो चाहिए बाहर का खाना तो बहुत जल्दी कराब हो जाता है और अगर हम रेगुलरली बाहर का खाना काते हैं और आजकल तो घर में डिलिवरी होती है और डिलिवरी के समय लगता है आधे गंटे का समय लगता है ऐसे में वो खाना खराब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और खाना जो आप खराब खाते हैं तो हलकी सी food poisoning होती है आपको उल्टी दस्त चालू हो जाती है तो उल्टी के लिए आप होमेपेथिक मैडेसेन इपीकॉक का उप्योग करें इपीकॉक मैडेसेन उल्टी के लिए बहुत ही इफेक्टिव मैडेसेन है और इपीकॉक आप 30 CH potency में दो बूंद सुपह जैसे हैं माली जा किसी को उल्टी आरे दो बूंद पिलाईए हर 10-10 मिनित में इसे रिपीट करिए और एक घंटे के अंदर उल्टी जो बार-बार आ आरी है वह आना बंद हो जाएगी कभी कभी तो सिंगल डोस से मतलब एक बार इपीकॉक 30 की दो बूंद पीने से उल्टी आना बंद हो जाती है यह मैडेसेन बहुत ही एफेक्टिव है वोमिटिंग के लिए और आपको बहुत ही जादा अच्छे रिजर्ट्स देती है तो आप 30 CH potency में दो बूंद पिए जब आपको उल्टी आ जाती है और उल्टी जैसी लगती है मितली के लिए अच्छी दवा है मतलब सिफ आपको उल्टी नहीं आरी उल्टी जैसा लग रहा है एक बार उल्टी आने के बार बार आपको उल्टी जैसा लग रहा है तो यह पीक गंबोजिया यह दवा बहुत एफेक्टिव है अगर बिल्कुल लूज मोशन होते हैं बहुत जाला पानी जैसा मोशन हो रहा है तो गंबोजिया बहुत एफेक्टिव है पेशिंट बहुत जाला डी हैड्रेट हो जाता है गर्मियों में अगर लूज मोशन है तो गंबोज आप 30 CH potency में दो बुंद, तिर में तीन से चार बार पियें, ये medicine आप बस एक या दो दिन लें, आपकी problem ठीक हो जाएगी, इसके साथ lose motion में आप कुर्ची mother tincture का उपयोग सरूर करें, कुर्ची mother tincture, lose motion को तुरंट ठीक करने की सबसे effective medicine है, और बार बार अगर आपको motion lose हो और थोड़ा सा food poisoning हो गई है, तो कुर्ची mother tincture बहुत ही effective दबा है, कुर्ची mother tincture आप लगभग 10 से 15 बूंद आधे का पानी में डालके, थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे पिये, और आधे दे घंटे पे एक दो बार repeat कर ले, motion बार बार जो पेट में गुर्ण गुर्ण हो कि हर 10-10 मिनट में motion लग रहे थे, बहुत थक गया था, बहुत अजीब सा लग रहा था, उस समय मेरे पास arsenic album 30 थी और arsenic album 30 थोड़ा ज्यादा food poisoning में बहुत अच्छा काम करती है, और arsenic album 30 दो बूंद पिये, इससे food poisoning में बहुत जल्दी आराम लगता है, और lose motion और vomiting दोनों म आराम लग जाता है, तो सिर्फ एक या दो बार लेने से ही food poisoning में आराम लग जाता है, लेकिन इन सब बातों के बाद भी मैं आपको यह बता दूं कि अगर आपको lose motion जादा हो रहा है, vomiting जादा हो रही है, और यह control नहीं हो रहा है, यह थोड़ा मोड़ा control हो भी रहा है, लेक लेकिन mostly 90% cases में patient ठीक हो जाते हैं, और पानी पीते रहें, ORS पीते रहें, glucose पीते रहें और इन सब medicines का उपयोग करें, बहुत ही effective medicine है और बहुत ही अच्छे results मिलते हैं, अब चलते हैं, गर्मियों में हमें कमजोरी की समस्या होती है, weakness की बहुत जादा समस्या होती है, बहुत जादा कमजोरी लगती है, कभी कभी तो ऐसा लगता है कि चक्कर मार देगा, मन नहीं करता, सुबह काम कर लेते हैं, तो शाम तक सरीर बिलकुल डल हो जाता है, बहुत जाद थक जाता है, तो दो होमेपैथिक medicine आप घर पे जरूर रखें, पहली medicine है जलसीमियम, गर् बहुत ही जादा effective medicine है, और जलसीमियम, आप 200 CH potency में दो बूंद सुबह सुबह सिर्फ एक बार पिएंगे, तो आपको दिन बढ़िया जाएगा और आपको weakness नहीं लगेगे, अगर बीज में कभी weakness लगती है, तो भी आप 200 CH potency में दो बूंद पिएंगे, तो आपको तुरं तुरंत आपको energy फील होगी और तुरंत आराम लगेगा, यह medicine बहुत effective है, खासकर गर्मियों में weakness, dullness, dizziness के लिए यह बहुत effective दवा है, इसके अलावा आप गर्मियों में आवना sativa mother tincture का उप्योग करें, यह medicine गर्मियों में weakness के लिए बहुत effective दवा होती है, आवना sativa mother t आप गर्भार पर जरूर रखें और इसे आप 20 बूंद आधेगा पानी में हे बार सुबह पिए या क्या दस सपंधर भूंद भी चल जाएगा, उत्धा सुबह पिए एक बार शाय को Ti ke Pini बस और और जलसीं मियं में यूज करें, खासकर जलसीं में जरूर याद रखें और जलसीं में एक चीज और ठीक करदेूँइं, उलते हिंडियों में कभी कभी स्रदी siadio हूज करें, सर्दी रख जाती है कोषाया की प्रॉब्लम में अगर आपको हमेör घर्मी में में उती हें the help me जाता है सरदी हो जाती है कभी-कभी हलका फीवर भी हो जाता है और यह गर्भियों में बहुत आम सी समस्य ऐह ऐसे में आप दो homeopathic medicine, हला कि तीन homeopathic medicine आप अपने first aid box में रखें, पहली medicine ako night हा, जो हमेशा आप के first aid box में होनी है, ako night जैसे ही आप थंडा खाते हैं, वैसे ही गला बैट जाता है, वैसे ही आप ako night 30-2 बुन पिएंगे, दस मिनट से आपका गला ठीक हो जाएगा, तो तुरंत असर करती है, लेकिन तुरंत आपको लेना पड़ता है, ऐसा नहीं कि आपका गला बैठ गया है, चार-पांच दिन बाद आपको अच्छे रिजर्ड्स आपको नहीं मिलेंगे, लेकिन तुरंत लेंगे, तुरंत आराम लग जाएगा, तो अगर आप ठंडा पीते हैं, ठंडा खाते हैं, आइस क्रीम खाते हैं, तो अगरणाई 30 बहुत ही effective medicine है, और दो बूंद आप पीएगे, तो आपको बहुत आराम लगेगा, और गला आपका ठीक हो जाएगा, इसके साथ आप Spongia Toaster 30 CH Potency में यूज़ करें, यह भी गले के लिए बहुत ही जादा effective medicine है और गला अगर आपका बैट गया है, गला खराब हो गया है, गले में कफ की समस्या है, Spongia Toaster 30 दो बूंद दिन में तीन से चार बार ले, आपका गला जो है वो ठीक हो जाएगा, यह medicine बहुत effective है और बहुत यच्छे results मिलते हैं, अगर गला खराब हो, अब चलते हैं, अगर हलका fever है, तो fever के लिए तो मेरा fever combination यूज़ करें, इसमें मेरा वीडियो है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, mostly चाइना, चिरायता, इचिनेश्या, बैप्टिश्या, यह चारो मदर टेंचर्स को आप बराबर मातरा में मिला के अपने first aid box में जरूर रखें, इस अगर अगर आपके हाथ पैर में दर्द बहुत जादा हो, तो आपको ग्लुनाइन और जलसीमियम यूज़ करने चाहिए, ठाटे चाहच पोटेंसी में दो बून दिन में 3-4 बार, यह सभी मेडिसेन आप होमपथिक शॉप में जाके, होमपथिक क्लिनिक में जाके, अच्छी कंपनी की, डॉक्टर रेक्वेक की, शॉबे की, या आप SBL की या कोई और अच्छी कंपनी की पैक अपने पास रख ले इसमें लिख लें, अपने हिसाब से की कौन-कौन सी मेडिसेन मैंने बताई दिये, तो उसमें थोड़ा-थोड़ा लिख कि अपने बॉक्स में जरूर रखें और गर्मियों में बीच-बीच में ये काम आती ही रहेगी, एक पेटेंट होमपथिक मेडिसेन आपको बताना भ लूज मोशन की समस्या होती है, पेट खराब हो जाता है, पेट में बहुत जादा गैस बन जाती है, और गर्मियों में कभी-कभी इंसेक बाइट भी होता है, मतलब किडे मकोडे होते हैं वो कार्ड देते हैं और उसके कारण सूजा ना जाती है, तो कैसे इसका उप्योब क अगर पेट दर्द, पेट खराब हो गया है, लू भी लग गई है, तो बहुत effective medicine है, और दस भून एक चम्मच या दो चम्मच पानी में आप डालके इसे दो-तीन बार लेंगे, तो आपकी समस्या ठीक हो जाएगी, और अगर इंसेक बाइट है, तो एक-दो भून जहां पर इंसेक बाइट है, वहाँ पर आप एक-दो बून डाल देंगे, तो जल्दी ललामी ठीक हो जाएगी, तो ये medicine आपके घर पे गर्मियों में जरूर होने चीए, इस पर भी मेरा एक separate वीडियो है, जरूर डिस्क्रिप्शन में लिंक में देता हूँ, आप वैसे भी सर्च कर जरूर आप यूज़ करते रहें, आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगाओ, अगर अच्छा लगाओ, तो प्लीज वीडियो के नीचे एक लाइक का बटिन दीगा, तो इसको दवाना विल्कुन दिलेगा, और यहाँ पर एक रेट का लगा, सब्सक्राइब का शर करिएगा, नीचे कमेंट सेक्षेन है, मैसे जरूर करिएगा, इस वीडियो को लाइक सेर सब्सक्राइब करने के लिए, बहुत-बहुत धन्यवाद, आज के लिए बस अतने कल फिन मिलते हैं, चैह हिंद, चैह भारत, धन्यवाद, थैंक्यों सो मच, बाई